नमस्कार, मैं रवीना MNS NEWS LIVE में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं आज की सबसे बड़ी खबर। साकोली विधानसभा क्षेत्र के भाजपा के विधायक बाळा काशीवार, इन्होंने अब तक अपने क्षेत्र का विकास ही नहीं किया है। आइए देखते हैं लोगों का क्या है कहना।
हम लोग इस वक्त मौजूद है मांडळ करके यह गांव है। यह गांव साकोली विधानसभा क्षेत्र का ही गांव है और लगभग इस गांव की तहसील जो है वो लाखांदूर है। और इस गांव में भी यहाँ के जो स्थानीय विधायक है बाड़ा काशीवार, उन्होंने इस गांव को भी विकास से काफ़ी कोसों दूर रखा है। ऐसा अब हम लोग इस पूरे गांव के जो हमारे विधानसभा के जो सर्वे चल रहे हैं, इन सर्वे में देखने में यह आया है कि अधिकतर गांवों में विधायक अपने चुनाव के दौरान ही कुछ कामों के माध्यम से, उद्घाटन के माध्यम से उस जगह पहुंच रहे हैं। लेकिन उन्होंने अक्सर जब उन्हें पिछले जो चार वर्ष बीते हैं उसमें वो कभी इन गांवों में आए भी नहीं हैं। ऐसी अभी कई गांव वालों ने हमें जानकारी दी है। अभी जानते हैं हम लोग इस गांव के लोगों की क्या समस्याएं हैं और क्या किन समस्याओं का सामना करके वो लोग अपने जीवन को यापन कर रहे हैं। क्या नाम है आपका?
पिलारे।
आ, आपके गांव में पीने के पानी की क्या समस्या है?
पीने का पानी आता है कभी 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 नहीं आता।
अच्छा, एक्चुअली आपके गांव में रोजगार के क्या साधन है?
हम्म?
रोजगार म्हणजे आपके गांव में जो उत्पन्न होता है वो क्या है? यानी आपको जैसी रोजी रोटी जो होती है, पैसे की आमदनी कैसी होती है आपकी?
पैसे की आमदनी कम है जी इस गांव में, काम नहीं मिलता।
नहीं तो उसके लिए मनरेगा वगैरह के कोई काम हुए आपके यहाँ? महात्मा गांधी वो जो उसके कोई काम नहीं हुए आपके गांव में।
नहीं नहीं तो कुछ नहीं हुआ।
अच्छा, क्या नाम है आपका?
युवराज अम्बादे।
अंबादी जी बताइए, आपके गांव में सबसे बड़ी समस्या क्या है?
सबसे बड़ी समस्या यानी रोजगार की समस्या है।
रोजगार की। तो ये रोजगार की रोजगार की समस्या को लेकर कभी आप विधायक से चर्चा नहीं की आपने?
यहाँ पे काम नहीं मिलता। विधायक यहाँ पे आया तो नहीं, कहाँ से
नहीं, चुनाव जब 2014 का जब चुनाव हुआ था तब उस दौरान तो वो तो आए होंगे बाड़ा काशीवार जी, क्योंकि बाड़ा काशीवार जी को शायद उस समय ना, नाना पटोले ने ही विधायकी का यानी जो टिकट वगैरह था भाजपा का वो उन्होंने ही दिलाया था, तो उस समय तो आए होंगे ना?
आया पर उस समय उसके पास ज- जाता कौन है सर?
अच्छा, प्रचार के लिए आए थे, बाकी ऐसा कुछ नहीं आए।
प्रचार के लिए आए थे,
अभी उसके बाद कभी आप लोगों की उनसे कभी कोई मुलाकात वगैरह कभी नहीं हुई है?
मुलाकात नहीं हुई सर, नहीं हुई।
तो आपके यहाँ की जो समस्याओं का समाधान फिर कैसे हुआ होगा?
समा समाधान कैसा होगा सर?
यानी देखिए कैसा होता है, एक विधानसभा क्षेत्र होता है, उस विधानसभा क्षेत्र का एक प्रतिनिधि को अपन चुन के देते हैं। वो इसीलिए चुन के दिया जाता है कि अपने यहाँ अगर मान के चलिए स्वास्थ्य सेवा खराब है, शिक्षा बराबर नहीं है, पीने की पानी की समस्या है, खेती के पानी की समस्या है, खेती के अगर अपनी फसल बर्बाद होती है, तो ये सारे मुद्दों को लेकर सरकार से अपनी क्षेत्र के समस्याओं को सरकार को अवगत कराने के लिए अपन विधायक चुनते हैं। तो आपके विधायक क्या लगा आपको कि सक्रिय लगे कि निष्क्रिय लगे?
नहीं नहीं सर, सक्रिय नहीं है, कैसा नहीं है।
हाँ हाँ।
यहाँ पे जो दुष्काल पड़ता है, हम्म, उस वक्त वो कोई जवाब नहीं मिलता, हम्म, काम नहीं मिलता, हम्म, रोजगार नहीं मिलता, हाँ, बहुत समस्या है।
हाँ। हम्म। अच्छा, कोई जवाब नहीं मिलता आप लोगों को, रोजगार नहीं है आपके गांव में। अच्छा, और अस्पताल के लिए आप कहने
तो अस्पताल के यहाँ पे तो नहीं है सर, प्राथमिक आरोग्य केंद्र नहीं है, इतनी उपकेंद्र है सर,
यहाँ नहीं है, उपकेंद्र है, तो वहाँ डॉक्टर वगैरह रहते हैं?
डॉक्टर वगैरह नहीं रहते सर यहाँ पे।
वो नहीं रहते हैं। अच्छा,
नर्स रहती हो तो, तो दस बजे नासिक के टेम्बूर ने।
क्या नाम है आपका? टेम्बूरने जी, बताइए आपके गांव में अ, जैसे जो स्वास्थ्य सेवा है वो हमेशा खराब रहती है बोले, यानी यहाँ अ, समय पर एएनएम वगैरह नहीं रहती, नर्स वगैरह नहीं रहती, तो ये समस्या को लेकर कभी आप अ, विधायक से चर्चा वगैरह?
नहीं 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 कोई किसी से नहीं किया।
चर्चा कोई नहीं कर पाते।
नहीं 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 बात है।
अच्छा, आ, आपके गांव में रोजगार के क्या साधन है?
रोजगार की तो कोई नहीं है जी, रोजगार
मनरेगा के काम कितने दिन चले आपके गांव में?
कोई वो क्या चले एक आधा महीना।
एक आध महीना। लगभग कितनी आमदनी हुई होगी वो एक महीने में, यानी लोगों को?
हाँ। ये क्या वो पच्चीस पचास रुपये पचा पचहत्तर रुपये रोजी मिल रही थी।
अच्छा, तो लगभग आपके गांव में आमदनी के साधन कुछ नहीं।
हम्म। नहीं
किसानी से कितना यानी फायदा कितना होता है लोगों को, यानी रोजगार वगैरह कुछ मिलते हैं किसानी से?
नहीं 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 रोजगार रोजगार कुछ नहीं मिलता।
रोजगार वगैरह कुछ नहीं मिलता।
अभी ये बोलो ये पंतप्रधान की योजना है, ये पैसे नहीं मिले।
अच्छा, यानी जो अ, किसान सम्मान योजना है वो भी नहीं मिले हैं आपको।
हाँ वो वो नहीं मिले हमको भी नहीं मिले।
अच्छा, आपके गांव में अ, घरकुल जो होते हैं, यानी जो प्रधानमंत्री आवास योजना, उसके कुछ हुए हैं वाटप वगैरह आपके गांव में?
नहीं हो तो हो हो ही है हो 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 है।
हुए हैं वो आपके यहाँ। अच्छा, आपके यहाँ अ, जो पीने की पानी की समस्या है उसके लिए वाटर फिल्टर वगैरह है कुछ?
नहीं वाटर फील्ड है लेकिन
वो वाटर फिल्टर है, पानी की समस्या बड़ी।
हाँ,
पुरवठा यानी पुरवठा हाँ बराबर नहीं होता।
डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होता बराबर। अच्छा, तो इस संदर्भ में कभी चर्चा हुई आपकी?
नहीं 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 चर्चा वर्चा तो कुछ नहीं करते।
चल, तो आपको, हाँ, हाँ, आपको क्या लगता है कि आपके क्षेत्र के विधायक जो है सक्रिय है कि निष्क्रिय है?
किसी को बोलने जाए तो वो क्या बोलता है, तुमको क्या समझता है, ऐसा बोलते हैं। निष्क्रिय है जी, निष्क्रिय है।
निष्क्रिय ही लगे आपको।
निष्क्रिय।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम रविशन अंबादे है।
अच्छा, अंबादे जी, आपके पास खेती कितनी है?
मेरे पास तीन एकड़ है।
तीन एकड़ खेती है। अच्छा, ये तीन एकड़ खेती में आपको किसानी के लिए जो बिजाई होती है, सरकार की तरफ से कुछ मिली है आपको बिजाई वगैरह?
सरकार के तरफ से कोई नहीं मिली।
अच्छा, जो खाद वगैरह होती है वो वगैरह, दवाइयाँ वगैरह, उनके फर्टिलाइजर्स मिले हैं कुछ?
नहीं नहीं कुछ नहीं मिला।
अच्छा, फिर आप ये खेती कैसे करते हैं, यानी आप उसको जो पैसा कैसे लगाते हैं आप उसमें?
पैसा कैसा लगाते यानी घर का घर के तरफ से आपने लोन वगैरह उठा के।
घर के ही लोन क्या बैंकों से, बैंक से लेते हैं लोन?
क्रॉप लोन बैंक से हाँ।
कोऑपरेटिव बैंक का लोन रहता है,
कोऑपरेटिव में बैंक ऑफ इंडिया से उठाता हूँ।
बैंक ऑफ इंडिया से आप लोन लेते हैं, लोन लेकर फिर ये करते हैं। अच्छा, लोन का जो कर्जा ले दिया जाता है वो कभी माफ हुआ है आपका कभी?
हाँ।
माफ़ नहीं हुआ।
तो आप हर वर्ष लोन भरते हैं और ये करते हैं, तो क्या लगा कि आपके साथ सरकार है या नहीं है?
हाँ।
क्योंकि कैसा होता है, सरकार अपने ऊपर बताती है कि हमने किसानों को बीज मुहैया कराया, धान की जो फसल वगैरह लगाने के लिए या जो भी उनकी बिजाइयाँ होती है वो देते हैं, फिर उनके फर्टिलाइजर्स देते हैं, खाद देते हैं, दवाइयाँ वगैरह देते हैं और कृषि के औजार भी देते हैं।
हम्म। हम्म।
तो आपको कभी कृषि औजारों का फायदा मिला है पंचायत समिति वगैरह से?
नहीं मिला।
नहीं मिला है, यानी आप अपनी खेती स्वयं खुद के दम पर ही करते हैं। क्या नाम है आपका?
भूमेश्वर शहारे।
शहारे जी, बताइए आपके गांव में अ, शिक्षित लोगों की संख्या कितनी होगी, यानी जो युवा वर्ग है?
युवा वर्ग में देखें तो आज तक यहाँ पे बहुत सारे लड़के हैं जो बेरोज़गार पड़े हैं।
हम्म। अच्छा,
उनको बेरोज़गार अभी तक मिला नहीं है, नहीं मिला।
रोजगार नहीं मिला है। तो इस संदर्भ में कभी आपने विधायक से चर्चा की आपके क्षेत्र में?
हम विधायक के पास जाते थे, लेकिन उनको मिलने का हमें उनको हम हम हमको उनको टाइम ही नहीं मिलता था हमसे मिलने का, टाइम नहीं देते थे।
हाँ, यानी वो आपसे मिलने को टाइम नहीं देते थे, तो आप साकोली जाकर मिलते थे?
जी बिल्कुल।
तो यहाँ से कितना दूर है आपका गांव से वो साकोली?
चालीस पैंतालीस किलोमीटर।
40-45 किलोमीटर दूर जाकर आप मिलते, लेकिन आपको समय नहीं दिया कभी उन्होंने।
बिल्कुल, समय नहीं दिया।
तो आपकी समस्याओं को कभी उन्होंने सुना नहीं है।
अभी तक नहीं।
तो क्या लगता है कि वो सक्रिय है कि निष्क्रिय?
मेरे हिसाब से तो वो बिल्कुल निष्क्रिय है, क्योंकि अभी तक उन्होंने कोई भी हमारे गांव में सिर्फ जब आ, आ, ये चुनाव आता है, बस उसी दिन उनका चेहरा दिखता है।
निष्क्रिय विधायक है। हाँ हाँ, तो ये अभी लोकसभा चुनाव में आए होंगे ना आपके गांव तो? अभी जो पिछला लोग नहीं आए थे।
अभी तक तो नहीं आए, नहीं आए, क्योंकि उनको डर है कि लोगों को लोग जो है उनके खिलाफ हो चुके हैं, इसलिए वो नहीं आते।
हाँ, खिलाफ हो चुके हैं, क्योंकि उन्होंने उनकी आपकी जो यानी इच्छाएं थी, यानी जो योजना वगैरह की तरफ आपका जो ये था वो उन, उनको नहीं मिल पाया आपको।
जिस जिसके लिए हमने उनको चुनाव में जिता के दिए,
हम्म,
ऐसा समझ के दिए कि वो हमारे से अभी कुछ विकास करेंगे, लेकिन उस उसका उल्टा ही हो गया।
क्षेत्र का विकास करेंगे। अच्छा अच्छा, आपके गांव में सरकारी राशन दुकान है?
जी बिल्कुल।
राशन कैसा मिलता है यहाँ?
राशन तो मिलता है सबको।
नहीं, चावल वगैरह की गुणवत्ता कैसी रहती है? क्योंकि अभी एक हम गांव गए थे तो वहां तो वो जानवर भी नहीं खाते, ऐसा चावल राशन दिया जाता, चावल था उनके पास।
रा, राशन वगैरह अच्छा मिलता है।
राशन अच्छा आता है आपके यहाँ। चलिए, लगभग ये थे मेरे साथ कुछ गांव वाले जिन्होंने बताया कि बाड़ा काशीवार जो यहाँ के स्थानीय विधायक है वो उनसे नहीं मिलते, ये जब उनके घर भी जाते हैं तब भी उनसे नहीं मिलते। स्थानीय लोगों की काफ़ी समस्याएं बनी हुई है। सबसे बड़ी समस्या यहाँ इस गांव की रोजगार है। रोजगार के इस गांव में कोई साधन नहीं है। लगभग यहाँ किसानी, हर घर में किसानी की जाती है, लेकिन किसानों का सबसे बड़ा यहाँ ड्रॉबैक ये देखने में आया कि किसानों को अपनी किसानी स्वयं यानी खुद के शक्ति बल से करनी पड़ती है, यानी उसे मेहनत तो खेतों में करनी है, लेकिन साथ ही साथ उन्हें अ, अपनी जो किसानी में जो इकोनॉमिकली जो यह है, क्योंकि सरकार की ओर से उनको कोई भी योजना का लाभ नहीं मिल पाता। ऐसी कई समस्याओं को लेकर इस गांव के लोग अपने जीवन यापन कर रहे हैं। मैं कैमरामैन नीलेश पसीने के साथ निशांत भाई।
फिलहाल वक्त हो चुका है एक ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखते रहिए देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। आप हमारे channel को ऐप पर भी देख सकते हैं। प्ले स्टोर में जाकर एम एन एस हिंदी लिखिए और ऐप download करें। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और उस पर भी खबरें देख सकते हैं। Link Twitter, Hike and Instagram में जाकर आप हमारी खबरें भी देख सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे channel को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और यूट्यूब channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए बने रहिए MNS NEWS के साथ। धन्यवाद।
पिताजी, मेरा रिपोर्ट कार्ड, मैं फिर से फेल हो गया।
सेंटर फ्रेश सिर्फ जुबान पे लगाम लगाता है, हाथ पे नहीं। Centre fresh.